ग्यान के उडान यूट्यूब चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों इस वीडियो में हम चानेंगे कि आपने बच्पन से काफी दुनों से सुनते चले आ रहे हैं कि 2G, 3G, 4G और आप 5G यह जो मतलब जो हमारा नेटवर्क है उसमें स्पेक्ट्रम होता है कि गौवर्मेंट ने इतने करोन रुपए का स्पेक्ट्रम बेचा तो यह स्पेक्ट्रम आखिल होती क्या चीज है तो इस वीडियो का अगर आप देखते हैं लाश्ट तक आपको एक दम से समाझ में आ जाएगा छोटा सा वीडियो है यह सुरू करते है इस वीडियो को देख सारी कमपनिया जब इनको आपरेटर बनना था सबसे पहले इनको आपरेटर बनना था मतलब नेटवर्क आपरेटर बनना था तो यह कमपनिया क्या हुआ कि यह गौवर्मेंट के पास इनको जाना होता है और जब यह गौवर्मेंट के पास जाती है तो गौवर्मेंट कहती कि आप कुछ पैसे मांगती है गवर्मेंट कि इतना करोण रुपया आप पहले की बाद मैं आपको उता रहा हूं कि इतना करोण रुपया आप दे दीजिए और आप एक लाइसेंस लीजिए ठीक है लाइसेंस ले लीजिए और आप अपना नेटवर्क चलाईए और उसके होता है वह एक रजिस्ट्रेशन होता है ठीक है तो रजिस्ट्रेशन एक ही बार होता है बार बार नहीं होता है एक बार किसी कंपनी रजिस्ट्रेशन करा लिया तो उसका रजिस्ट्रेशन हो गया लेकिन जो हमारा इस्पेक्ट्रम होता है यह चीज वह उसे हर बार इस्प होता जाएगा उतने congregation का se spectrum लेना पड़ेगा तो यह जो spectrum हमारा होता है या actuLIM होता क्या है कि यह network होता है okay ? network जो हमारे mobile में आता है network हवा से चलता है network जो हुता है तो अलग- अलग frequency होती है इस network की अलग- अलग company की अलग-अलग frequency होती है फ्रिक्वेंसी होती है तो गौवर्मेंट इसी फ्रिक्वेंसी को वो बेचती है क्योंकि जितना भी जिसे बिजली है पानी है जमीन है इन सब पे गौवर्मेंट का अधिकार है हवा है तो इसी हवा में जो अलग-अलग फ्रिक्वेंसी की नेटवर्क चलती है अलग-अलग कम तो यह जो companyya होती है उनकी frequency चुकि अलग अलग इसलिए होती है, क्योंकि अगर अलग frequency अगर नहीं होगी तो एक बोड़ा फोन के network से, frequency से, idea का frequency होगी, वो match कर जाएगी, तो उसे दिक्कत होगी, इसलिए अलग अलग frequency बेची जाती है, तो जैसे जैसे generation बढ़ता जाता है, उ frequency है उसकी power बढ़ती चली जाती है तो actual में जो spectrum होता है वो frequency होती है कि एक जैसे 4G का एक special frequency होती है कि इतनी frequency से इतनी frequency के बीच में 4G होगा तो उन्हीं के बीच में एक होगा ना कि इसे माल लिजे 10 hertz से लेकर के 15 hertz ठीक है इन दोनों के बीच में 4G है तो किसी को 10 hertz दे दिया गया किसी को 11 दे दिया गया किसी को 12 दे दिया गया कुछ इस तरह से अलग-अलग network मतलब frequency दे दिया जाता है तो इससे उनका अलग-अलग network अपना स्थापित हो जाता है तो इसी को हम spectrum बोलते हैं जिसको government बेचती है उन company हो को तो मुझे उमीद है कि आपको spectrum एकदम से समझ में आ गया होगा कि spectrum होती क्या चीज़ है तो अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा शेयर कर दीजेगा जिससे आपकी knowledge और आपके दूस्तों की वी knowledge इंप्रूब हो सके तो मिलता है नए वीडियो के साथ तब तक अमना बहुत बहुत ख्याल रखें और इस वीडियो को पूरा का पूरा ध्यान पूरक और धर पूरक देखने के लिए आपका प्रेम पूरक ब